का स्वागत है इस वीडियो रिकॉर्डिंग में। देखिए, मैं ये बता रहा हूँ कि आप अगर अपने गाय के बच्चों का, बच्चियों का लालन पालन ठीक तरह से करेंगे और आप उनको कीड़े की दवाई देते रहेंगे तो ये अवस्था नहीं बनेगी। जैसे आप इसमें देख रहे हैं कि ये जो है मतलब अधमरा हुआ रखा हुआ है हाँ। या ये क्या मतलब दूध देगा, क्या मतलब इसमें मैच्योरिटी आएगी, इसमें दो साल में भी ये नहीं होगा, पर ये पंद्रह महीने में हो जाएगा। अगर आप देखिए ये करेंगे कि लंग Worms और स्टमक Worms के इसके और इसके क्या कहते हैं आइवरमेक्टिन देंगे, जिससे कि इसके कीड़े ना हो तो ये इसके इसका। और दूसरी बात यह है कि इसको काफ स्टार्टर दिए। देखिए जैसा इसमें लिखा हुआ है, काफ स्टार्टर में पचास परसेंट मक्का, पच्चीस परसेंट खल और क्या कहते हैं तेईस परसेंट चोकर और दो परसेंट मिनरल मिक्सचर, ये आप मिला दीजिए। अगर ये नहीं खा रहा है तो आप इसे थोड़ा गुड़ डाल दीजिए दीजिए। और जब ये एक किलो खाने लगे इस राशन का तो आप इसको दूध देना बंद कर दीजिए। एक किलो ये दस पंद्रह दिन में खाने लगेगा। इसको कोई चारा वारा कुछ मत दीजिए, नहीं तो इसकी पॉट वैली हो जाएगी। तो मैं ये Worms के लिए आपको बता रहा हूँ। Worms के लिए देखिए ये है फेमेंडाजोल है, इसमें दिखाई दे रहा फेमेंडाजोल है और एल्बेंडाजोल है। तो ये करीब करीब सेम ही है फेमेंडाजोल और एल्बेंडाजोल। फ़र्क यह है कि फेमेंडाजोल की जो डोज़ है वो फाइव एम जी पर के जी है और एल्बेंडाजोल की दस एम जी पर के जी है। इसको ज़्यादा मत दीजिए, बताओ ज़्यादा देने से दस दस छूट जाए। इसको हर महीने दीजिए और जैसे जैसे आपका बच्चा बढ़ता जाए तो उसको डोज को बढ़ाते जाइए। आपका बच्चा जो है नब्बे दिन में सौ के जी का हो जाना चाहिए। और जब वो तीन के जी काफ स्टार्टर खाने लगे उसके बाद आप उसको जो है वो चारा देना शुरू करिए। पहले उसका र्यूमन डेवलप नहीं होता है तो वो चारा नहीं हजम करेगा। और आजकल मिल्क रिप्लेसर भी आ गए हैं जिनके बारे में मैं बता रहा था, वो भास्कर शर्मा साहब हैं यहाँ पे, उनके वो मिल्क रिप्लेसर देते हैं तो आपको दूध पिलाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप मिल्क रिप्लेसर दे दीजिए। वो करीब आधी दूध जितने में बेच रहे हैं उसकी आधी कीमत में पड़ता है। तो यह है कि अगर आप मिल्क रिप्लेसर देंगे और वो देंगे और इसमें ये क्या कहते हैं आइवरमेक्टिन दे देंगे, जिससे कि जब इसके एक्सटर्नल पैरासाइट भी मर जाए, इंटरनल पैरासाइट भी मर जाए, तो आप बहुत अच्छे बच्चे अपने यहाँ खुद ही पैदा कर सकते हैं। मेरा बताने का मतलब यही है कि आप जो हैं गाय बाहर से मत लाइए, आप गाय अपने यहाँ खुद ही पैदा करिए। अब सेक्स सीमेन अवेलेबल है उसको, और सस्ता सेक्स सीमेन भी अवेलेबल है। सेक्स सीमेन का आप खुद ही एआई वगैरह करिए ना, हम लोग प्रशिक्षण देते हैं कैमरे वाली एआई गन से। देखिए आप एआई वाले करने वाले को बुलाएंगे तो वो कोई अच्छा सीमेंट तो डालेगा नहीं, वो सस्ते से सस्ता सीमेंट डालेगा। दूसरी बात यह है कि वो उसकी मजबूरी है, क्योंकि आप तीन सौ चार सौ रुपये से ज़्यादा देंगे नहीं। बहुत सा सीमेंट तो पाँच पाँच सौ का आता है, छः सौ का आता है, और वो उपलब्ध भी नहीं है, तो वो बेचारा कहाँ से लाएगा। तो इसीलिए आप अपने पास लिक्विड नाइट्रोजन सिलेंडर रखिए या अपने बीज को कहीं रखिए, एआई गन से करिए। देखिए लंपी डिजीज़ भी आ गई है, फुट एंड माउथ भी आ जाता है, तो बहुत सारी डिजीज़ वैसे ही आपके फार्म में आ जाएंगी और आपको काफ़ी बड़ा नुकसान हो जाएगा। इसलिए मैं ये बता रहा था बच्चों के डिवर्मिंग की वजह से कि इंटरनल और एक्सटर्नल पैरासाइट को कैसे मारेंगे। दूसरी बात मैं ये आप भी बता दूं कि रेड वाटर डिजीज़ जो है वो बच्चों में नहीं होती, मतलब बवेसिया ववेसिया नहीं होता। हाँ, थलेरिया होता है, उससे सावधान रहिए, उससे वैक्सीनेशन कराइए और उसके लिए ब्रूपार्बोफुरान का इंजेक्शन लगाइए, क्योंकि यही अंदाज़ है कि काफ़ी बच्चे मर जाते हैं। यार मेल मर जाए तो कोई बात नहीं है, फीमेल भी मर जाती हैं और उससे काफ़ी नुकसान होता है। तो यदि आप थलेरिया से वैक्सीनेशन कराएंगे, डीवर्म कराएंगे और इसको प्रचुर मात्रा में दाना दे देंगे, इसको तीन महीने तक चारा नहीं देंगे जब तक सौ के जी का नहीं हो जाता है, तो आपकी डेयरी चल पड़ेगी, आपके जानवर ही जानवर। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आपके पास सीमेन कंटेनर होना चाहिए और कैमरे वाली गन होनी चाहिए, जिससे कि आप उसको उससे बच्चे लेते रहें। और आपको दस गाय में से सात बच्चे मिलते हैं, तो तीन चार तो मेल ही हो गए, तो आपके तीन बचे, तीन में से एक आध मर गया, दो गाय बनेगी। पर अगर आप सेक्स सीमेन यूज़ करेंगे तो आपके पास मतलब ये हो जाए। तो हम जो है ये एआई का प्रशिक्षण एक दिन का देते हैं, इससे कैमरा वाली गन है, इसके प्रशिक्षण के बारे में आप ये राठौर जी हैं, राकेश राठौर, इनसे इनसे संबंध इनसे संपर्क करिए। इनका टेलीफोन नंबर seven three hundred double seven triple one seven है, वो नीचे दिया गया है। और हम लोग जो है बहुत सस्ती वो दवाइयाँ भी कर्नाटका की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रोड्यूस को सप्लाई करते हैं ऑनलाइन, तो ऑनलाइन क्लासेस भी लेते हैं। तो उसके लिए आप जो है हमारे ब्रजमोहन जी हैं, उनका नंबर जो है eight five six five zero बासठ छियासठ जीरो है, आप उनको संपर्क करिए। मेरा टेलीफोन नंबर eight nine seven nine seven four eight six eight six है। धन्यवाद, आपने सुना।